ओम। अच्छा, वेदांत में ध्यान का क्या फल है? वेदांत में भी ध्यान है। वेदांत में लोग बोलते हैं कि मेडिटेशन करो तो वो योगा है, ये वेदांत में ध्यान क्या है? अब देखिए, सत्ता तो एक ही है, ट्रू कॉन्शियसनेस, आत्मा, ब्रह्म, जो भी बोलो, उसमें सारे नाम रूप आकर कल्पित हैं, इसका अपवाद कर दो, ठीक है? तो अपवाद कर दो और सत्ता को पहचानो बुद्धि में। स्वप्न के समान विषय प्रतिभासित होते हैं, हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, मालूम पड़ रहे हैं। इन सभी विषयों का अपवाद करके ज्ञान को पहचानो, ज्ञान, ठीक है। त्वम पदार्थ की दृष्टि से स्वप्नवत यानी स्वप्न का उदाहरण होता है, और तत्पदार्थ मतलब की दृष्टि से रस्सी में सांप का उदाहरण दिया जाता है, ठीक है, वेदांत में। दूसरी बात, बाहरी विषयों की कल्पना के बिना उसमें आनंद का अनुभव नहीं होता है, ठीक है, इसलिए आनंद बाहरी विषयों में कल्पित हुआ है, ठीक है। ये सारे आकार, नाम, रूप असली तत्व से अलग भासने लगा, लगा कि नहीं लगा? तो अब करना क्या है, ये नाम रूप असली तत्व से अलग हो गया, तो अब क्या करना, ये जो भोग में आनंद मालूम पड़ता है उसमें से सिर्फ भोग को वृत्ति में से बाहर निकालो, भोग को, और उसको, उसको बट्टे खाते में डाल दो, अर्थात उसका अपवाद कर दो, हटा दो। तो अब क्या हुआ, बिना वृत्ति के ही आनंद है कि नहीं है? हम्म? बिना वृत्ति ज्ञान के, के ज्ञान है, और बिना नाम रूप की वृत्ति हुई, वृत्ति हुए ही सत्ता है, है ना? विटनेस कॉन्शियसनेस है कि नहीं, आत्मा है कि नहीं? इसमें ना देश की कल्पना है, ना काल की कल्पना है, ना वस्तु की कल्पना है, एक अखंड अद्वितीय ब्रह्म तत्व, आत्म तत्व है। ये संसारी प्रमाण जितने भी हैं, ठीक है, ब्रह्म के विषय में, अच्छा ये सब ब्रह्म के विषय में प्रमाण नहीं हो सकते संसारी प्रमाण, ठीक है। फिर उपनिषद के पास ब्रह्म के संबंध में क्या प्रमाण है, हैं? यंत्रों के द्वारा आप, यंत्रों के द्वारा सारा दृश्य मतलब विषय होता है कि नहीं होता? मान लो एक परिच्छिन्न दृष्टा, मतलब इस शरीर से अलग शरीर में जो दृष्टा है, परिच्छिन्न दृष्टा, शरीर में एक दृष्टा बैठा है अहम के रूप में, वो परिच्छिन्न दृष्टा भी जिसको हम चिदाभास कहते हैं, ठीक है, चिदाभास, वो कदाचित किसी यंत्र द्वारा पकड़ा नहीं, वो भी नहीं पकड़ा जा सकता है। परंतु अद्वितीय ब्रह्म है, अधिष्ठान तत्व है, वो तो सबका स्वयं प्रकाश तत्व, वो किसी भी यंत्र द्वारा नहीं पकड़ा जा सकता। तो योग के द्वारा ऐसी सामर्थ्य पैदा होती है कि समाधि को भी देख सके हम, तो सर्वाभाव, सर्वात्म भाव को भी, सर्वनिरोध को भी देख सके। ये सारा संसार और उसके पदार्थ क्या है, साक्षी भाष्य हैं, ठीक है, संपूर्ण साक्षी भाष्य पदार्थों को देखने का सामर्थ्य होने पर भी साक्षी को, विटनेस कॉन्शियसनेस को देखने का सामर्थ्य किसी धर्म द्वारा, उपासना द्वारा, किसी योग द्वारा, जिससे साक्षी ही साक्षी का विषय बन जाए, नहीं आ सकता। जहां अपनी इंद्रियां काम नहीं करती, कोई प्रमाण काम प्रमाण नहीं होता, वहां वाक्य प्रमाण होता है। वाक्य प्रमाण मतलब शब्द प्रमाण, ठीक है, शब्द प्रमाण।
शब्द, श्रुति के शब्द प्रमाण, वेद के महावाक्य। तो तो क्या वाक्य प्रमाण का अर्थ आप्त वाक्य है? ये क्या समझो कि जो बड़े बड़े धर्मों में बड़े बड़े जैसे महात्मा बुद्ध या जो भी, वो क्या आप्त वाक्य प्रमाण है? नहीं, वेदांत में, वेद में नहीं है। सभी ब्रह्मवेत्ताओं का हम आदर करते हैं, चाहे जो, चाहे बुद्ध हो, चाहे महावीर हो, कोई भी हो, चाहे जो हो, लेकिन सभी ब्रह्मवेत्ताओं का हम आदर करते हैं। हर पुरुष, ठीक है, प्रमाण द्वारा जानकर वाणी द्वारा बोलता है, नहीं जानता, प्रमाण द्वारा जाना या वाणी द्वारा बोला या मन में ध्यान करके अनुभव करता है, वो मानस प्रत्यक्ष करके है, फिर उससे वाणी से बोलता है, वो बताता है अपने तरीके से, लेकिन वो वाक्य प्रमाण कहते हैं, उनको बोलते हैं वाप्त, आप्त वाक्य, ठीक है। लेकिन आप्त वाक्य प्रमाण नहीं है। हमारे तो क्या बोलते हैं, वेद सह सचक्षुषः है, मतलब केवल वेद वचन ही, श्रुति वाक्य ही प्रमाण है। जिन लोगों ने वेद के प्रमाण को स्वीकार नहीं किया, चारवाक दर्शन ने चार भूतों का निरूपण किया, जैनों ने कहा हम शुद्ध हो गए, हम ऊपर जा रहे हैं, वो भी परिच्छिन्न का निरूपण है, ब्रह्म का निरूपण उन्होंने भी किया। बौद्धों ने भी कहा कि आत्मा का उच्छेद हो जाता है, अतः तत्वता शून्य ही है, उन्होंने भी ब्रह्म का निरूपण नहीं किया। अगर कोई कहता है कि मैं मन से अतीत हो गया और अथवा अनुभव बता रहा है, कोई भी बता रहा है, कोई महात्मा, कोई भी, कोई भी योगी, ठीक है, आजकल तो बड़े बहुत सारे योगी अपना अपना अनुभव बताते हैं, तो कोई भी यदि व्यक्ति अपना अनुभव बताता है तो उसकी कसौटी उसको पूछो, तो पूछना पड़ेगा क्या कि किस प्रमाण के द्वारा तुमने इस तत्व को देखा भाई? क्यों? क्योंकि एक दर्शन शास्त्र का नियम है, बोले लक्षण प्रमाणा प्रमाणाभ्याम वस्तु सिद्धि, क्योंकि बिना लक्षण के और बिना किसी प्रमाण के किसी वस्तु की सिद्धि नहीं हो सकती। तो ब्रह्म का लक्षण क्या है और किस प्रमाण के द्वारा उस लक्षण वाला ब्रह्म जाना गया, ये बात बतानी पड़ेगी आपको। समाधि भी चित्त की ही लगती है, समाधि कोई करण नहीं है, वो चित्त की समाधि लगती भाई, बल्कि सभी करणों की उपशांति हो जाती है उसमें। समाधि प्रमाण वृत्ति नहीं है, समाधि प्रमाण नहीं है, समझ गए? इसलिए प्रमेय का प्रकाशक नहीं है, सिद्धि भी कोई प्रमाण वृत्ति नहीं है। ब्रह्मसूत्र में ऐसा प्रसंग है तमाम। तो समय समय पर जो सिद्ध लोग होते हैं उनकी सिद्धि की कसौटी क्या है? उनके लिए एक संविधान है। अगर वे वेद श्रुति के संविधान की कसौटी पर खरे नहीं उतरते हैं तो वे सिद्ध नहीं हैं, उनको ब्रह्मज्ञान नहीं है। ब्रह्म, ब्रह्म और आत्मा की एकता ही संपूर्ण वेदों का अर्थ है, समझ गए? ओम शांति शांति शांति। कृपया इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाएं। ओम।